हेलो, हाय, नमस्ते, कैसे हैं आप सब? अच्छे होंगे। आज एक काफ़ी सेंसिटिव टॉपिक है, जैसे डिवाइन फेमिनाइन अगर Narcissistic parents के साथ रह रही हूँ तो क्या उनका साथ कैसा रिलेशनशिप होता है और उन्हें एक्चुअल में करना क्या चाहिए। जब मैं अवेकन हुई थी तो मुझे Narcissistic पर्सनालिटी डिसऑर्डर के बारे में पता चला और मुझे लगा कि जो मेरा डीएम है, यानी कि जो अब हस्बैंड है, मतलब हस्बैंड पहले भी थे, तो पता चला कि वो डीएम है, तो मुझे लगा कि वो एनपीडी से ग्रसित हैं, Narcissistic पर्सनालिटी डिसऑर्डर से, क्योंकि उनके सिम्टम डीएम सिम्टम से बहुत मिलते हैं। नार्सिसिस्टिक और डीएम के सिम्टम्स आपस में बहुत मिलते हैं, इसलिए मुझे डीएम के बारे में कुछ पता नहीं था, कि ट्विन फ्लेम के बारे में कुछ पता नहीं था। तो मैंने नार्सिसिस्टिक के ऊपर इंग्लिश वीडियोस बहुत सारी देख डाली, क्योंकि नार्सिसिस्टिक के ऊपर हिंदी वीडियोस नहीं थी। उनका सारा रिसर्च किया अच्छे से और मैं बहुत बुरी तरह से डर गई कि ये क्या हुआ। तो चलिए उसके बारे में बात करते हैं। नार्सिसिस्टिक जो पेरेंट्स होते हैं वो हमेशा स्पॉटलाइट में रहने वाले होते हैं, अटेंशन सीकर होते हैं। किसी पार्टी में वो स्टील द शो करते हैं, बहुत ही कैरिज्मेटिक होते हैं, पढ़े लिखे तो होते ही हैं, बहुत फेमस भी होते हैं समटाइम। सब कहते हैं कि वाह कितने लविंग पेरेंट्स हैं तुम्हारे, लेकिन उनके बच्चे ही उनकी हकीकत जानते हैं कि कितने लविंग हैं। दरअसल वे बच्चों को कुछ समझते नहीं हैं, सब मेरा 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 उनका चलता रहता है, बट दूसरों के आगे वो शो ऑफ करने का मौका भी नहीं चूकते कि वे बच्चों को कितना प्यार करते हैं। उनकी मदर हो या फादर हो, वो बाहर ये शो करेंगे, वाह मेरी बेटी है ये, मैं बहुत गर्व फील करता हूँ इस पर, इसके इतने नंबर आए हैं, इतने मार्क्स आए हैं, ये ट्रॉफ़ी जीती, वो ट्रॉफ़ी जीती, लेकिन घर में आके कोई अप्रिशिएशन नहीं होता है। और डिवाइन फेमिनाइन अगर वो बन चुकी हैं, वो अगर आप जानते हैं आप ट्विन फ्लेम जर्नी में हैं, आप डिवाइन फेमिनाइन हैं, या आप ट्विन फ्लेम जर्नी में नहीं भी हैं, तो उनके Narcissistic parents के बच्चे काफ़ी या तो नार्सिसिस्टिक पर्सनालिटी डिसऑर्डर के शिकार हो जाते हैं या फिर बहुत ही इम्पैथ हो जाते हैं, एम्पैथेटिक पर्सनालिटी बन जाती है उनकी, रोने धोने वाले, दूसरों की एनर्जी कैच करने वाले, सबको प्यार करने वाले, इस तरह के डरे सहमे रहने वाले। तो DF जो है काफ़ी इम्पैथ होती हैं, तो वो ऐसे माहौल में हमेशा डरी डरी फील करती हैं और कुछ नहीं कर पाती हैं। और ऐसे में डीएम के पेरेंट्स ऐसे हों तो वो भी नार्सिसिस्टिक बनने की राह पर चल पड़ते हैं। उन्हें भी लगता है कि चलो ऐसा प्रिटेंड करना चाहिए, घर में ऐसे और बाहर वैसे, ऐसे बन जाते हैं, या किसी भी DF की एनर्जी को ले लेते हैं वो।
यानी कि चित्त भी मेरी पट्ट भी मेरी। बहुत ही मैनिपुलेटर होते हैं। रो धोकर अपना काम ऐसे पेरेंट्स जो है निकाल ही लेते हैं अपने बच्चों से भी। बच्चे की मान लीजिए कहीं जॉब लगी है किसी अदर सिटी में, पेरेंट्स नहीं चाहेगा ऐसा, Narcissistic parents कभी नहीं चाहेगा। नॉर्मल पेरेंट्स सभी चाहते हैं कि आपके बच्चे जो है आगे जाएं, आगे बढ़ें, अच्छे जगह जाएं, लेकिन ये नहीं चाहते हैं। ये हमेशा अपने बच्चों को अपने पास रखते हैं क्योंकि इनके अंदर ही इनसिक्योरिटी इतनी ज़्यादा होती है। वो रो धो के कहेंगे अरे तू दूर चला जाएगा, ये हो जाएगा, घर को कौन संभालेगा, ये वो। रो धो के ये पूरी तरह से उस काम को रोक देते हैं ताकि बच्चा बाहर कहीं ज्वाइन ही ना कर पाए, ना हॉस्टल ना, ना कोई जॉब अदर सिटीज़ में। तो इस तरह से रो धो के काम निकालवाने में अपना बहुत माहिर होते हैं। या बच्चों से भी पैसे लेने हों तो पूरी तरह से निचोड़ लेंगे उसका बैंक अकाउंट, क्योंकि उनको बच्चों से प्यार नहीं होता, उनको सिर्फ अपने आप से होता है। तो बच्चे की अर्निंग का भी बैंक अकाउंट निचोड़ लेंगे। ये वो ये कहते हैं कि तूने मुझे पैसे नहीं दिए ना तो मैं तेरी माँ नहीं, तो मैं तेरा बाप नहीं, या फिर हमारे घर में रहने की ज़रूरत नहीं। नॉर्मल पेरेंट्स ऐसे कहाँ कहते हैं, वो कहते हैं एक्चुअली जो जब वो रोते हैं ना तो उनके मगरमच्छ के आंसू होते हैं, क्योंकि वो सिर्फ मेरा मेरा करना जानते हैं। उनको बच्चों से या अपने spouse से कोई लेना देना नहीं होता। बच्चों पर अननेसेसरी प्रेशर डालते रहते हैं, तुम्हें तो ये करना ही करना पड़े। जो जब उनका बच्चा बिल्कुल छोटा होता है ना, स्कूल गोइंग, तब वो कहते हैं तुम्हें फर्स्ट आना ही आना है, तुम्हें ये ट्रॉफ़ी लेनी ही लेनी है। एक तो होता है कि भाई इनकरेज करना, प्यार से इनकरेज करना, और जब नहीं ले पाए तो it's okay, it's a part of game, first second third आना उसमें कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, कोई भी दिक्कत नहीं है, फेल होना भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। वो पेरेंट्स ऐसे बच्चों को इस तरह से समझाते हैं। लेकिन Narcissistic parents कहते हैं फर्स्ट ही आना है, फर्स्ट ही आना है तो फर्स्ट ही आना है, नहीं आया तो या तो उसको घर में आके पिटाई हो जाती है, कोई अप्रेज अप्लॉज नहीं होता है, कोई प्रेज नहीं होता है। तो ऐसे बच्चे हमेशा कंफ्यूज रहते हैं। उनको लगता है कि घर में तो लात पड़ती है, बाहर बड़ा प्यार मिलता है, बाहर मतलब मेरे पेरेंट्स बाहर मेरे सामने मेरी बड़ी बड़ाई करते हैं, तो बच्चा सोचता है चलो बाहर तो मुझे प्रेस कर रहे हैं ना, तो कंफ्यूज रहता है। कंफ्यूज होते होते बड़ा होता है। वो कहते हैं ना कच्ची मिट्टी का घड़ा होता है बच्चा, जैसे बनाओ वैसे बन जाता है। तो उनके इनके बच्चे ऐसे ही बन जाते हैं, क्योंकि वो आपको कभी फर्स्ट आने पर भी अप्रिशिएट नहीं करते, त्यौहार पर भी लड़ाई झगड़े करते रहते हैं। ऐसे बच्चे हमेशा कंफ्यूज ही रहते हैं। जैसे दिवाली है तो दिवाली के दिन तो लड़ाई झगड़ा कर लिया आपस में पूरी तरह से, ठीक है, फिज़िकल, मेंटल अब्यूसिव और हर तरह का अब्यूज़ कर लिया। बच्चों ने वो सब देखा। उसके बाद नेक्स्ट डे दिवाली चली गई, नेक्स्ट डे मिठाई लेके आ जाएंगे, ये लो बच्चों मिठाई खाओ। क्या वो बच्चा खाएगा?
तो इस तरह के होते हैं। कहीं घर से भाग जाते हैं कई कई दिनों के लिए, आपको पता ही नहीं रहता कहाँ चले गए। एक्चुअली बच्चे को पता होता है कि मेरा फादर या मदर जो है ना कैरेक्टरलेस नहीं है। या तो ये समटाइम कैरेक्टरलेस होते हैं या फिर एक ही spouse के साथ रहते हैं, लेकिन ये ऐसा कंफ्यूजिंग नेचर बना के रखते हैं, ऐसा प्रिटेंड करके रखते हैं कि मैं तुम्हारे लिए कर रहा हूँ लेकिन करते भी नहीं हैं। मैं जॉब किसके लिए कर रहा हूँ? तुम्हारे लिए तो कर रहा हूँ। इतना पैसा किसके लिए कमा रहा हूँ? तुम्हारे लिए तो कमा रहा हूँ। बहुत अच्छी रिप्यूटेड उस पर होते हैं, बहुत अच्छा मोटा पैसा भी कमाते हैं, लेकिन वो एक्चुअल में देते नहीं हैं, लेते लेते हैं बच्चों से भी। तो जो DF है वो बहुत ही मुश्किल में जीती हैं फिर, क्योंकि एक तो लड़की है, लड़की जो है बहुत ही सेंसिटिव होती है, वो समझ नहीं पाती है, फिर वो अपना प्यार कहीं और ढूँढने लगती है। और अगर आपको ये लगा कि अब मैं, अब तो मैं टी ट्विन फ्लेम जर्नी में हूँ, अब ट्विन फ्लेम जर्नी इससे भी ज़्यादा टफ है। Narcissistic parents को छोड़कर कहीं और तो जा सकते हैं, लेकिन ट्विन फ्लेम जर्नी में तो छोड़ के भी छोड़ा नहीं जाता है, बड़ी टफ जर्नी है। लेकिन टफ जर्नी का मतलब ये नहीं है कि गिव अप कर दो, इसका मतलब है कि अपने आप को और तपाओ, सोने की तरह अपने आप को तपाते रहो, तपाते रहो। सोना आग में जलता है, बाद में उसके इतने सुंदर गहने बनते हैं, फिर एसी में बैठता है, एसी की हवा नहीं लगती है ज्वेलरी को, तो वही सोना है हम। और इस तरह के जो, इस तरह के जो पेरेंट्स होते हैं Narcissistic, ये कभी भी गायब हो जाते हैं, अचानक आ जाते हैं, लेकिन मतलब उनका गेम कौन सा चलता रहता है, I love you, I love you, और उसके बाद तुरंत ही I hate you, ये गेम इनका चलता रहता है। फिर क्या करना चाहिए? सॉरी, ऐसे में आप अपने पेरेंट्स को कह सकते हैं कि थेरेपी लेने के लिए साइकेट्रिस्ट के पास, साइकोलॉजिस्ट के पास जाएं, थेरेपी ले लें। लेकिन एक्चुअली ये थेरेपी लेने के टाइम अगर आपने किसी तरह से मना भी लिया और उन्होंने यस कर दिया, लेकिन जब, जब अपॉइंटमेंट का डे है ना, उस दिन भाग जाएंगे घर से, तो आपको लगेगा ये क्या हुआ। फिर डॉक्टर्स आपको फ़ोन करेंगे, फिर आप कहेंगे, आप उधर शर्मिंदा होंगे, आप मतलब टोटली हेल कर देते हैं आपकी लाइफ, कंफ्यूज होके आपका हर दिन बर्बाद करेंगे। सुबह भी बर्बाद होती है, दोपहर भी, रात भी, ऐसे ही अगला दिन भी बर्बाद होता है, पूरी तरह से टोटली ख़त्म, डिस्ट्रॉयड हो जाता है, क्योंकि डिस्टॉर्टेड माइंड के वो होते हैं। तो या तो बच्चा भी डिस्टॉर्टेड माइंड का बन जाता है, शक्की, डाउटी, डिस्टॉर्टेड, फुल्ली डिस्टॉर्टेड, समाज के लिए घातक, ये तो बड़ा मुश्किल है ये भी। तो साइकेट्रिस्ट के पास किसी ना किसी तरह से आप ले जाइए, या फिर उनको साफ-साफ कहें कि ये ठीक नहीं है, You can't hurt me किसी भी तरह से। अगर वो आपके ऊपर अब भी हाथ उठाते हैं, गाली गलौज करते हैं, तो आप उनसे साफ साफ कह दीजिए। पर एक बात है, वो सुनते भी नहीं हैं। नंबर थ्री कि टू टॉक्सिक और डेंजरस अगर हो जाए ना वो, तो कट दिस कनेक्शन। समटाइम हाथ पैर उठाते हैं बुरी तरह से, गला भी दबाते हैं। अगर इस तरह के हों, आपका जीना हराम कर रखा हो, जैसे हेल बना रखी हो ज़िंदगी, तो ये कनेक्शन कट करने का टाइम है। क्योंकि ये Narcissistic जो होते हैं ना, मैंने पढ़ा था, वीडियोस भी देखी हैं, उनके जो डॉक्टर्स हैं वो ये कहते हैं कि इनका कोई इलाज नहीं है, इनका कोई भी तरीके का इलाज नहीं है, इसको, इस डिसऑर्डर को सिर्फ ईश्वर ही ठीक कर सकता है। तो आप देख लीजिए आपको क्या करना है। उन, क्योंकि उनसे प्यार की उम्मीद, मेच्योरिटी की उम्मीद आप बिल्कुल ना करें। समटाइम वो आपको फील कराएंगे कि नाउ आई एम मैच्योर्ड, अब मैं अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी निभाने के लिए तैयार हूँ, चलो मैं तुम्हारी फ़ीस भरता हूँ, चलो मैं तुम्हारे सेंटर चलता हूँ, चलो मैं तुम्हारे लिए ये करता हूँ, वो करता हूँ, ये लो आज मैं फ्रूट्स ले आया, तुम्हारी पसंद का खाना ले आया, तुम्हारे पसंद का ड्रेस ले आया। सब कुछ ड्रामा होता है, वो वो सब ड्रामा होता है, वो सब प्रिटेंड करते हैं आज के दिन के लिए। और आज ही शाम को वो कहेंगे आई हेट यू, जब से तुम पैदा हुई हो जीवन नर्क बन गया है। या अपने spouse को कहते हैं जब से तुम घर में आई हो मेरा जीवन व्यर्थ हो गया है। मतलब आपको ये लव यू और हेट यू वाला session आपको दिन रात लगातार देखने को मिलता रहता ही होगा। तो उनसे मेच्योरिटी की उम्मीद ना करें। नंबर फाइव है कन्विंस देम कि उनके बेनिफिट के लिए है। मान लीजिए आप कुछ कोर्स करना जा रहे हैं, कुछ काम करने जा रहे हैं, तो कभी उनको इस तरह से मत कहिए कि मुझे ये करना है, मुझे करने दो, वो आपको कुछ नहीं करने देंगे। आपको कहीं जॉब पे जाना है, अदर सिटी में जाना है, हॉस्टल ज्वाइन करना है, उनसे दूर जाना है किसी तरह से, तो आप ये कह दीजिए कि हे मेरे माता पिता, ये आपकी भलाई के लिए है, क्योंकि मैं जाऊंगी या जाऊंगा बाहर तो पैसे कमा के आप ही को दूंगा या दूंगी। तो उनको ये बताएं कि जो मैं कर रही हूँ आपके लिए ही कर रही हूँ, आपकी भलाई के लिए, इसमें मेरी कोई भलाई नहीं है, मैं तो आपकी दासी हूँ। उनको ऐसे शब्द सुनना बहुत पसंद आता है। तो अपना काम आप इस तरह से निकाल सकते हैं। लेकिन ये तो एक चालाकी भरा काम है, चालाकी आप इम्पैथ नहीं कर पाती हैं, उनकी शक्ल ही बता देती है ये, ये इसके बस की नहीं है, उनकी शक्ल ही बता देगी, नार्सिसिस्ट एकदम से पहचान जाएंगे कि ये झूठ बोल रही है। तो ये भी मामला फेल हो जाता है। नंबर सिक्स, अगर आप कर सकते हैं तो सेंसिटिव इंफॉर्मेशन या कोई राज की बात या अपने ट्विन फ्लेम की बात या अपने अफेयर की बात उनसे शेयर नहीं करें, उनसे शेयर नहीं करें, नहीं करें, नहीं करें, कभी नहीं करें, क्योंकि इसी का फ़ायदा उठाकर वो आपको लगातार ब्लेम करेंगे, आपको लगातार गिल्ट में लाएंगे, आपको लगातार बेइज्जत करेंगे। हाँ हाँ, पेरेंट्स है वो आपके, लेकिन घर में वो यही करेंगे, बाहर चाहे कुछ भी कहें, घर में आपके साथ वो रहेंगे, वो यही करेंगे। हम्म। एक चीज़ और कर सकते हैं आप, जैसे अगर आपके पेरेंट्स दोनों ही Narcissistic हैं, समटाइम एक होते हैं, समटाइम दोनों ही होते हैं, तो ज़िंदगी तो बुरी तरह से हेल हो जाती है, हेल हेल हेल। तो आप ऐसे कर सकते हैं, अपने दादा दादी हों, आपसे बड़े हों, जिनकी बात वो मानते हैं, वैसे तो वो किसी की बात नहीं मानते हैं, Narcissistic लोग किसी की बात नहीं मानते, पर फिर भी कभी सम टाइम कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ दबाव होता है, इम्प्रेशन होता है उनके दिमाग में, तो किसी की बात मान जाते हैं। तो जैसे कोई आपका टीचर है, आपका कोच है, दादा दादी हैं, जिनकी बात वो थोड़ी सी सुन लेते हैं, जहाँ आपका फेवर हो, शादी का हो, करियर की बात हो, आप उन्हें मनाना चाहते हैं और आप उनसे दूर भी नहीं रहना चाहते, मतलब आप उन्हें बिल्कुल कट ऑफ नहीं करना चाहते हैं, तो आप उनकी मदद ले सकते हैं। या फिर वही जो मैं कह रही थी कि थोड़ा सा झूठ बोल के कि ये जो मैं कर रहा हूँ, कर रही हूँ ना, ये आपकी भलाई के लिए है, तो थोड़ा सा ध्यान रखिए, अदरवाइज़ इनके साथ रिलेशन बहुत मुश्किल है। आप मेरी वो वीडियोस भी देख सकते हैं कि how to handle these type of difficult people, eight type of difficult people की मैंने वीडियो बना रखी है, और how to create boundaries, healthy boundaries from this difficult peoples, difficult people, तो इसकी भी एक वीडियो बनी हुई है, आप देख लीजिए। मेरी सारी वीडियोस आपको इन्फॉर्मेटिव लग सकती हैं, अगर आप देखना चाहें तो देख लीजिए, मैं लिंक तो नहीं भेजूँगी, आप देख लीजिएगा, ठीक है। क्योंकि समटाइम आप काफ़ी ज़्यादा अवेकंड होते हैं, बहुत कुछ आप कर चुके होते हैं, जो वीडियोस में है वो भी कर चुके होते होंगे, तो अगर फिर भी देखना चाहें तो देख लीजिएगा। आप एम्पैथ हैं, इसलिए वो आपसे हमेशा सिंपैथी चाहते रहेंगे, और एज ए डिवाइन फेमिनाइन आप ऐसे में क्या बन जाती हैं, ऐसे Narcissistic parents के साथ रहकर पीपल प्लीजर बन जाती हैं। पीपल प्लीज़, दूसरों को प्लीज़ करते रहना, खुश देते रहना, मैं तो सबको खुश रखती हूँ, ये वाली बात। मामी आ गई, मामी को खुश, बुआ आ गई, बुआ को खुश करना है, ताऊ जी को खुश करना है, पापा मम्मी भाई के लिए करना है, उसके लिए करना है, उसके लिए करना है, सबके लिए काम करना है, अपने लिए नहीं करना।
ये होता है पीपल प्लीजर। आप सबके लिए काम करेंगी, अपने आप को छोड़कर आप सबके लिए काम करेंगी। तो प्लीज़ ऐसा मत कीजिए। ये जो मैंने पाँच छः पॉइंट्स बताए हैं आपको कि क्या कर सकते हैं, थेरेपी लीजिए, साफ साफ कह दीजिए नो, और साफ साफ कह दीजिए कि कट दिस कनेक्शन, या उनसे मेच्योरिटी की उम्मीद ना लगाएं, या फिर उनको कन्विंस कर दें कि आपके बेनिफिट के लिए जो कर रही हूँ मैं वही कर रही हूँ, और अपने मन की बात उनको ना शेयर करें। कोई भी सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन, कुछ भी गलत हो गया हो तो भी उनसे शेयर ना करें, वो आपको तोड़ के रख देंगे पूरी तरह से। और हेल्प लेनी हो तो आप दादा दादी, टीचर या कोच की हेल्प ले सकते हैं। आज के वीडियो के लिए इतना ही। मुझे देखने सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.